हेलो डिवाइन सोल्स, कैसे हैं आप लोग? हाई सोल्स, कैसे हैं आप लोग? की जर्नी कैसे चल रही है? एंड आज का जो मैसेज मैं आप लोग को कन्वे करने जा रही हूँ that is going to be very very important for you people, क्योंकि बहुत समय से जो लोग सफ़र कर रही हैं, जो आत्माएँ बिल्कुल अपने कार्मिक एनर्जीज के साथ, उनके लिए बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट मैसेज होने वाला है। उससे पहले एक बात दोस्तों मैं करती हूँ आपके twin flame karmic and soulmate readings. So अगर आप मेरे साथ करना चाहते हैं कोई session booking तो आप कर सकते हैं, नंबर आपको मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। साथ ही साथ दोस्तों वीडियोस आप लोग लाइक भी करते हैं एंड कमेंट्स भी अच्छे खासे आते हैं, बट, अ, एक बहुत स्ट्रेंज सी चीज़ है कि सब्सक्राइबर काउंट्स जो होते हैं वो उस रेशियो में नहीं बढ़ पाते हैं। सो प्लीज़ अगर आप आ रहे हैं, इस वीडियो को वॉच कर रहे हैं, तो जाते टाइम चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, सो that हम लोग को भी मोटिवेशन वो एक बना रहता है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों, जहां पर मैं देना चाहती हूं आप लोगों को ये वाला मैसेज जो कि मुझे रिसीव हुआ, and it's a very very strong message for you, because जो लोग भी अपनी जर्नी में सॉल्यूशन ढूंढ रहे हैं काफ़ी लंबे समय से, ये शायद उन लोगों के लिए बहुत बड़ा मैसेज हो सकता है, उनके लिए बहुत बड़ा सॉल्यूशन हो सकता है। तो कोई भी कार्मिक एनर्जी, एक ऐसी स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग वाली कार्मिक एनर्जी जो कि, अ, अ, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्गली उसने प्ले किया है आपकी लाइफ में, अच्छा खासा उसने रोल प्ले किया है आपकी लाइफ में, एंड अच्छा खासा जीवन का टाइम शेयर किया है आपने इस एनर्जी के साथ, और बहुत ही ईविल कार्मिक एनर्जी, ठीक है, बहुत manipulative, I can say narcissist, और ये एनर्जी के साथ आप एक अच्छा खासा टाइम शेयर किए हो और लॉन्ग टाइम तक आप इस एनर्जी के ऊपर कोडिपेंडेंट भी रहे हो, आप कोडिपेंडेंसी में रहे हो, प्यार के पर्दे के पीछे बहुत कुछ आपने सहा है इस एनर्जी के साथ। तो ये जो पर्सन है, जो कोई भी आपकी लाइफ में रोल प्ले किया है इसने, ये एक बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है। This energy will leave you right. अब जर्नी के जिस फेज़ में आप हो, यहाँ पर ये आपको छोड़ के जाना वाले हैं, छोड़ना चाहते हैं, लिटरली खुद से छोड़ के जाना चाहते हैं। कहीं ना कहीं इनकी एनर्जी में आप ये फील भी कर रहे होंगे। ये जो कार्मिक एनर्जी है ये जा रही है और डीएफ इसको, अ, अभी भी डीएफ पूरी तरह से इससे डिपेंडेंसी से निकल नहीं पाई है। सो कहीं ना कहीं डीएफ अभी भी देख रही है और वंडर कर रही है कि ये मुझे छोड़ के कहाँ जा रहा है। और ये जो पर्सन है, ये जो एनर्जी है, ये लिटरली अपनी बाइक उठाता है और वहाँ से निकल लेता है और जब ये चला जाता है उस टाइम पर जब ये अपनी बाइक मोड़ के चलाता है, टर्न करता है, तो जैसे अगर कुछ चीज़ या कोई कचरा या ऐसा कुछ पड़ा होता है जैसे बाइक पे, तो वो एक लहरा के गिरता है ना, तो वैसे ना बहुत सारे छोटे छोटे, बहुत छोटे साइज़ के, कीड़े के साइज़ के अजगर अजगर जैसे मुँह वाले प्राणी वहाँ से गिरते हैं। उसकी बाइक से वो चल, वो चला जाता है वहाँ से बाइक लेकर और वो गिर रहे हैं पीछे, कीड़े गिरते हुए जा रहे हैं। और जब ये डीएफ उनको बहुत करीब से देखती है कि ये क्या गिरा है कीड़े जैसा, तो वो डर जाती है क्योंकि लिटरली ये बहुत बहुत छोटे साइज़ के, कीड़े के साइज़ के अजगर थे, अजगर होते हैं। बहुत ईविल एनर्जी जिसने बहुत लंबे टाइम तक आपको ट्रैप में रखा। ये एक टाइम पर ये अजगर बहुत बड़ा रहा होगा जिसने आपको बुरी तरह से फंसा के, आपका दम घोट के और आपको रखा था अपने साथ। अजगर कैसे करता है? अजगर कितनी धीमी मौत मारता है। वो आपको पूरी तरह से लपेट लेता है, पूरी तरह से अपने ट्रैप में लेता है और फिर आपको धीरे धीरे करके एक एक हड्डी के चटकने की आवाज़ सुनाई देती है जब आप मर रहे होते हो। यही हालत कार्मिक के साथ होती है। आप टूट रहे होते हो और लिटरली आप वो टूटन सुन पा रहे होते हो, वो दर्द, वो तकलीफ़, वो घुटन जो ट्रैप में रह के होती है और आप छूट नहीं पा रहे होते हो। आपके इनर वर्क और आपकी स्ट्रेंथ की वजह से वही विशाल अजगर बिल्कुल कीड़े के साइज़ का हो गया है और कहीं ना कहीं वो वहीं पहुँच गया जहाँ से वो निकल के आया था। तो स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग कार्मिक आपको छोड़ के जाने की तैयारी में है और ये it's a good sign, means आपकी स्ट्रेंथ इतनी बढ़ चुकी है कि विशाल काय कार्मिक रूपी अजगर एनर्जी भी, अजगर जैसा एनर्जी भी जिसने आपको बहुत लंबे लंबे टाइम तक ट्रैप में फंसा के रखा था, आज सड़क पे या रास्ते पर एक बहुत छोटे कीड़े की तरह रेंग रहा है और अपना रास्ता ढूंढ रहा है कि कहाँ जाए, क्या करे। सो अगर कोई भी यहाँ पे ऐसा है सुनने वाला जिसके लिए मैसेज है तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर करिएगा because it was very strange बहुत स्ट्रेंज है ये मैसेज लेकिन बहुत ही साथ में रिलीफ देने वाला मैसेज है। बहुत सारे लोगों को की स्ट्रेंथ इतनी बढ़ चुकी है, इसमें कोई जादू नहीं है। आपने खुद अपने हार्ड वर्क से अपनी स्ट्रेंथ इतनी बढ़ा ली है कि बड़े बड़े कार्मिक भी आपके सामने हार गए हैं। हार गए हैं या हार सकते हैं या आप उनको हरा सकते हो या आप उनको निकाल सकते हो, ये उन लोगों के लिए मोटिवेशन भी है जो लोग हेल्पलेस पाते हैं अपने आप को और पूरी तरह से फंसे हुए हैं। तो अगर आप एक खुद को एक ट्विन फ्लेम बोलते हैं तो आपका उतना अपने ऊपर वर्क करना बनता है my dears. आप इतना वर्क करिए ताकि हर मुसीबत, हर परेशानी, हर कार्मिक एनर्जी, हर अटैक उसके सामने बिल्कुल छोटा पड़ जाए, क्योंकि ये तो अल्टीमेट ट्रुथ है कि जीत हमेशा अच्छाई की ही होती है। ये कार्मिक जब छोड़ के जा रहा है डीएफ को तो आ, साफ दिखाई देता है कि वो उसको फेस ही नहीं करना चाहता, वो उससे बात ही नहीं करना चाहता, वो बस भाग जाना चाहता है, सीन से निकल जाना चाहता है, क्योंकि उसको पता है कि अब वो कुछ भी यहाँ से खींच नहीं पा रहा है, ले नहीं पा रहा है। और ये डीएफ इतनी भोली होती है कि इसको ही नहीं पता कि इसके अंदर की स्ट्रेंथ सामने वाले को दिखाई दे रही है। ये बस ताज्जुब कर रही है खड़ी खड़ी कि ये ऐसा बिहेव क्यों कर रहा है, ये कहाँ जा रहा है। और जब वो जाता है तो वो डीएफ ध्यान से देखती है कि कुछ कीड़े जैसे गिरे हैं पीछे, और जब वो ध्यान से देखती है तो बहुत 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 छोटा अजगर, उसकी शेप और शक्ल अजगर की थी, लेकिन वो एक बिल्कुल लिटरली एक कीड़ा था रेंगने वाला। सच बता रही हूँ, मुझे खुद को बहुत रिलीफ मिला है इस मैसेज से। बहुत सारी सोल्स के लिए मैं ब्लेस करती हूँ कि उनको उनके जीवन में सॉल्यूशंस मिल जाएं, because I have faced it throughout my life. और मुझे पता है कि ये कार्मिक रिलीज़ करना कौन सा पहाड़ लांघने के बराबर होता है। चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं एंड करती हूँ। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much दोस्तों। अगर वीडियो थोड़ा मेरी आवाज़ से आपको ऐसा लगा हो कि ज़्यादा सीरियस नोट पे चला गया तो सॉरी फॉर that. अगले वीडियो में मैं आपको हंसाऊंगी <laughs> hopefully. Okay, bless you my divine souls. Bye bye.